डोड लंबी है इसका ये मतलब नहीं कि पतंग ऊची जाएगी पतंग उडानी आनी चाहिए इसी तरीके से काम्याब हो इसका ये मतलब नहीं कि हमेशा काम्याब रहोगे काम्याबी संभालनी आनी चाहिए दुनिया तुम्हे वैसी नहीं दिखती है जैसी कि ये दुनिया है ये दुनिया तुम्हे वैसी दिखती है जैसे तुम खुद हो जिसकी नजर जैसी है उसके लिए ये दुनिया वैसी ही है तो अगर तुम अपनी दुनिया को बदलना चाहते है तो उसका सिर्फ एक तरीका है अपनी नजर को बदलना आपके होने पर भले मैफिल में कोई आपको पूछे या ना बूछे लेकिन आपके ना होने पर हर इंसान को आपकी कमी खले देखिए वो कहते हैं हर पतंग को एक दिन कचले के डबे में जाना होता है हर पतंग को एक दिन कचले के डबे में जाना होता है लेकिन उससे पहले आसमान फूप के दिखाना होता है तेंथ क्लास में फेल हो गया जो लड़का लेकिन क्रिकेट नहीं छोड़ा क्योंकि उसकी एक चीज इतनी खतरनाक थी दुनिया हिला दिया रहे उसी महरास्टर गोर्मेंट ने जो बच्चा तेंथ क्लास में फेल हो गया था उस तेंथ क्लास की किताब में पहला चेप्टरी स चिंतेंदुल करका डालना पड़ गया ये है एक चीज डर लगेगा तुझे फासला देखकर तू बढ़ते रहना रास्ता देखकर एक दिन खुद बखुद मन्जिल आएगी तेरे पास तेरा होसला देखकर दुनिया के 95% लोग अपनी सिंदगी में गर्दन के नीचे वाले हिस्से से कमाते हैं 5% लोग हैं जो गर्दन के उपर वाले हिस्से से कमाते हैं इन दोनों हिस्सों में से 95% वाला हिस्सा कौन सा है ये वाला है 5% ये वाला है पूरी दुनिया में रात दिन रगड़ता कौन से वाला हिस्सा है शाई किसकी खतम होती है प्रेसर किस पे पड़ता है सारा काम ये करता है ना फिर शाम को इसको पर विराजमान कौन होता है पाच परसेंट मंजल पाने चला है कि कुछ इस तरह बुन अपने तकदीर के धागे कि पूरी काइनात को छुपना पड़े तेरी जित के आगे ये बात आपको भी अच्छे से मालूम है कि जब तक आप अपने अमल अच्छे नहीं करोगे तक तक आपका ये बुरा वक्त खतम नहीं होगा आपकी मेहनत ही आपकी पहचान है वरना एक नाम के तो लाखों इंसान है परेशानियों से बागना असान होता है हर मुश्किल जिन्दगी का इंतिहान होता है हिम्मत हारने वालों को कुछ नहीं मिलता मिया साफ और मुश्किल से लड़ने वालों के कत्मों में जहान होता है अस्सलाम अलाइकुम लड़के भी घर से बाहर मम्मी पापा के बगैर होते हैं यदि लड़की घर की लच्छमी तो लड़के भी कुवेर होते हैं बस यादे ही जा पाती हैं अपने गाउं जमीनों तक लड़के भी कहां घर जा पाते हैं कई साल महिनों तक अपनों के सपनों के खातिर ये भी मजबूर होते हैं अजी लड़के भी रोते हैं जब घर से दूर होते हैं मत थेक पानी में पत्थर, उसे भी कोई पीता होगा, मत रहो यो उदास, तुम्हें देखकर भी कोई जीता होगा मत बनो यार, जिन्दगी में अगर कुछ बनना है ना, तो अपनी सोच को बुलंद रखो, क्योंकि कमजोर सोच इंसान को गिराती है, उसे और कमजोर बनाती है तो एक कहवत है कि भाई मरे बल घटे, जोस्ते हैं रिए कि अगला हिस्ता है कि भाई मरे बल घटे, बाप मरे च्छत जाए, और जिस Дन मरेगी मावडी सर अरजग सुना कर जाए अगर लोग अभी तक आपके काम पर नहीं हस रहे, तो मतलब आप गलती नहीं कर रहे, और अगर आप गलती नहीं कर रहे, तो मतलब आपने अभी तक कुछ नाया करना शुरू ही नहीं किया. आप कितने भी अच्छे बन जाओ, आप दुनिया का कितना भी भला कर लोगी, ये दुनिया आपको लात मानने के लिए आपकी बस एक गलती का इंदिजार कर रहे हैं. जो फेल होता है न, वहीं बता सकता है कि कहां गलतियां न करें. कभी-कभी आपका सबसे खराब खिलाडी, देश का सबसे अच्छा मपोच बन जाता है. क्यों? तो आप सब डटे रहें.